नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि हॉम फर्स्ट फाइनेंस कंपनी के आईपियो में तीसरे और आखरी दिन तक कितना सब्सक्रिप्सन हो चुका है सासी साथ हम चर्चा करने वाले हैं कि हॉम फर्स्ट फाइनेंस कंपनी के आईपियो का ग्रे मार्केट में आज यानि की 25 जनवरी 2021 के दिन क्या प्रीमियम चल रहा है तो इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें वैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप हमारे टेलिग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है अब देखें होम फर्स फाइनेंस कंपनी का जो आई प्यो है वो 21 जनवरी से उपन था अप्लाई करने के लिए और 25 जनवरी यानि आज की दिन इसकी लास्ट देट थी है एके आम तोर पर किसी भी आई प्यो में आपको तीन दिन मिलते हैं अप्लाई करने के लिए यहां पर भी तीनी दिन थे लेकिन बीच में सटर डे संडे होने के कारण यहां पर आपको पांच दिन दिकाई दे रहे हैं अगर बात करें इसके प्राइस बैंड की तो इसका जो प्राइस बैंड है 517 से 518 के आस पास था वहीं लॉट साइज यहां पर 38 चर्ट का रखा गया था मैं बात करें मार्केट में लिस्टिंग की तो इसकी मार्केट में लिस्टिंग तीन फरवरी के दिन होने वाली है देखिए आज इसके सब्सक्रिप्शन का लास दिन था तो यहां पर फाइनल सब्सक्रिप्शन डेटा है जो हमारे पास आ चुका है चली देख लेते हैं कि finally यह IPO कितना सब्सक्राइब हुआ है देखिए यहाँ पर अगर QIB केटेगरी में बात करें तो यहाँ पर 52.53 टाइम से IPO सब्सक्राइब हुआ है यानि कि काफी बढ़िया यहाँ पर सब्सक्रिप्सन बोलूगा मैं यहाँ पर वहीं अगर NIAE केटेगरी में बात करें तो 39 टाइम से IPO सब्सक्राइब हुआ है देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि QIB और NIAE केटेगरी में तीसरे दिन ही सबसे ज़्यादा सब्सक्रिप्सन देखने को मिलता है वहीं अगर बात करें retail केटेगरी में तो यहाँ पर 6.59 काफी कम सब्सक्रिप्सन देखने को मिला है अगर उपर से compare करें देखिए यहाँ पर कम इसलिए है क्योंकि बहुत सारे IPOs एकठा open हो गए है तो जो हमारे retail ने बेशक है वो तो बहुत कम है तो limited है तो किसी ने किस IPO में apply किया किसी ने किस में तो यहाँ पर divide हो गए है इसलिए काफी कम सब्सक्रिप्सन यहाँ पर देखने को मिला है क्योंकि जिस तरीके का यह आई प्यो है यहाँ पर और ज्यादा सब्सक्रिप्सन होने के उमीद मैं सोच रहा था कि थोड़ा और retail में होगा करीब करीब 15 गुना होना चाहिए था लेकिन यहाँ पर divide होने के कारण हो सकता है कि थोड़ा सा कम यहाँ पर सब्सक्रिप्सन देखने को मिला है तो यहाँ अगर बात करें यहाँ पर total subscription की तो यहाँ पर 26 गुना के करीब यहाँ पर subscription आपको देखने को मिल रहा है अब देखे रिटेल में जिसने भी यहाँ पर apply किया है वहाँ पर उसको जो है allotment मिलने के chances बहुत जादा है और यहाँ पर allotment उसको मिल सकता है अब देखे बात करेंगे grey market premium की तो देखे grey market का premium इसका जो है थोड़ा सा fluctuate कर रहा है बहुत जादा क्यूंकि market में भी बहुत जादा गिरावट है जिसके कारण यहाँ पर fluctuate कर रहा है लेकिन आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है grey market का premium इतना तो चल रहा है कि आपको मुनाफ़ा होगा यहाँ पर अगर बात करें आज के grey market premium की तो यहाँ पर करीब करीब यह 140 रुपे के करीब चल रहा है तो निश्चित रूप से आपको apply करना चाहिए बहुत ही बहतरीन IPO है और यहाँ पर देखे जो IPO आपको 20-30% gain देता है लिस्टिंग के दिनी वो IPO भी अच्छा होता है ऐसा नहीं है कि जो 100% दे वही अच्छा है देखिए IPOs अभी आ चुके हैं 120 टाइम भी आपको जो है वो दिया है gain दिया है लेकिन यहाँ पर जो आपको 20% भी देता है वो भी IPO बहुत बहतरीन IPO माना जाता है तो यहाँ पर आपने देखा कि किस तरीके से gain चल रहा है यानि कि आपका जो यह 518 रुपे का इस उप्राइज है 140 रुपे का आपको gain दे रहा है यानि कि यह करीब 600 रुपे पर लिस्ट होता हुआ नजरा रहा है लेकिन मैं अगर अपने व्यू की बात करूँ तो यहाँ पर आपको मैं देख रहा हूँ कि 200 रुपे तक का gain आपको listing के दिन ही मिलता हुआ नजरा रहा है यह मेरा point of view है मैं सोसता हूँ ऐसा कि यहाँ पर 200 रुपे तक आपको मिल सकता है अब देखिए actual price तो आपको 3 तारी कोई पता चलेगा कि कितना gain मिलने की उम्मीद है तो I think आपको जो यह वीडियो है यह पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आये तो like, share जरूर करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें वहला आइकन को जरूर दबाएं जिससे नई वीडियो की notification आपको मिलती रहे आज की वीडियो में फिलाल इतना है धन्रबाद